दोस्तों Class 12 के जो छात्र हैं यानी इंटरमीडिएट Sociology आर्ट के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं। Sociology यानी समाजशास्त्र का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहलाता है। बोर्ड एग्जाम में ये आपका एक नंबर का होता है, बहुविकल्पीय प्रश्न हिंदी में कहते हैं दोस्तों। तो उसी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है दोस्तों। तो पूरा वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, अंत तक देखिएगा और पूरा डाउट क्लियर कर देंगे। बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन दोस्तों हम फुल प्रिपरेशन करा रहे हैं, चाहे जो भी सब्जेक्ट का हो, वो आर्ट के स्टूडेंट है यदि 12th क्लास में, चाहे जो भी सब्जेक्ट, हम फुल प्रिपरेशन करा रहे हैं। बस आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेगुलर वीडियो हम डालते रहते हैं, जो भी आप कहेंगे कि सर इस सब्जेक्ट पर हमें वीडियो चाहिए, डेडिकेटेड वीडियो हम बनाकर आपको दे देंगे दोस्तों। तो आप वीडियो तो लास्ट तक देखिएगा। Class 12 इंटरमीडिएट sociology का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्न है और बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं बिना कुछ देरी के दोस्तों। सकते हैं पहला नंबर क्वेश्चन, समाजशास्त्र का जन्म किस देश में हुआ दोस्तों, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है आपके पास में। फर्स्ट क्वेश्चन का आपका आंसर बताना है दोस्तों, समाजशास्त्र के जन्म किस देश में हुआ, यानी जो समाजशास्त्र का जन्म है वो किस देश में हुआ। चार ऑप्शन है आपके पास दोस्तों। पहला है आपका इंग्लैंड, बी है फ्रांस, सी भारत या डी जर्मनी। ये चार ऑप्शन है, चारों में से आपको राइट आंसर का दोस्तों चयन करना है। समाजशास्त्र का जन्म किस देश में हुआ, सारे क्वेश्चन को दोस्तों यदि आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट में बताइएगा, उसी को हम पिन करेंगे दोस्तों और आपके सामने लाएंगे। तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। फ्रांस समाजशास्त्र का जन्म किस देश में होता? फ्रांस देश में होता था दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया। उसके बाद में दूसरा नंबर क्वेश्चन है आपका, अगस्त काम्ट किस देश के निवासी थे? ये चार ऑप्शन है दोस्तों, आपको सारे क्वेश्चन का आंसर कमेंट में पिकअप करते रहना है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दूसरा नंबर क्वेश्चन है, अगस्त कॉम्ट किस देश के निवासी थे? चार ऑप्शन है दोस्तों, ए है आपका Bharat, B Germany, C France, D England. तो चारों में से आपको राइट आंसर का चयन करना है दोस्तों। तो क्या है, इनमें से बी राइट आंसर जर्मनी हो जाएगा आपका दो स्टूडेंट। उसके बाद में तीसरा है, किसने कहा कि जाति एक गतिहीन वर्ग है? समाजशास्त्र के दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम में सभी क्वेश्चन आते हैं। हमने अति लघु क्वेश्चन बनाया है, लॉन्ग क्वेश्चन भी इसका बनाया है, क्वेश्चन विथ आंसर हम आपको देंगे हर मोस्ट इंपॉर्टेंट, यानी आप चाहे 2023 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे जो भी बोर्ड एग्जाम की यूपी बिहार या कोई भी अदर बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हम सभी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहते हैं। तो दोस्तों ये तीसरा क्वेश्चन है, किसने कहा कि जाति एक गतिहीन वर्ग है? चार ऑप्शन है दोस्तों, तो इनमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए मजूमदार ने कहा कि जात एक गतिहीन वर्ग है, यानी इनके द्वारा कहा गया, किसके, मजूमदार के द्वारा कि जाति एक गतिहीन वर्ग है दोस्तों। उसके बाद में चौथा नंबर क्वेश्चन है, आपके स्क्रीन पर देख सकते हैं, पंचायती राज संस्था कितने स्तर में है? जो पंचायती राज स्तर है दोस्तों ये कितने स्तर पे है, संस्था कितने स्तर पर है?
ए है आपका दो, बी चार, सी पाँच या डी तीन। चार ऑप्शन है दोस्तों, आपको बताना है राइट आंसर। तो इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जी हाँ दोस्तों, इनमें से आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से तीन है दोस्तों आपका राइट आंसर। उसके बाद में है पांचवा नंबर क्वेश्चन, जाति प्रणाली समाज में लाती है, यानी जाति प्रणाली समाज में क्या लाती है ये आपको बताना है। ए है स्तर विनाश, बी है विसरण, सी है एक रूपता या डी दबाव। चार ऑप्शन है, इन्हों में से आपको दोस्तों बोर्ड एग्जाम में सेम इसी प्रकार से आपका दस क्वेश्चन Sociology में पूछा जाएगा। आपका जो मार्क होता है Sociology में हंड्रेड मार्क्स का होता है यूपी बोर्ड एग्जाम में, एटी मार्क्स होता है शायद बिहार बोर्ड एग्जाम में। तो आपका हंड्रेड मार्क्स का इसमें रहता है, लेकिन दस क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं Objective question board exam में पूछे ले जाते हैं, जो कि आपके दस नंबर का होता है। यदि आपका दस नंबर क्लियर हो गया बोर्ड एग्जाम में दोस्तों तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दस नंबर ही आपके लिए बहुत ही रामबाण साबित हो सकता है दोस्तों, क्योंकि एक ही नंबर से स्टूडेंट फेल भी हो सकता है, एक नंबर से बोर्ड एग्जाम में टॉप भी कर सकता है या पास भी हो सकता है दोस्तों। तो जाति प्रणाली समाज में लाती है, क्या लाती है? चार ऑप्शन है दोस्तों। तो इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगी दोस्तों? ए, स्तर विन्यास आपका जाति प्रणाली समाज में लाती है। जाति प्रणाली समाज में क्या लाती है? स्तर विनाश लाती है दोस्तों। उसके बाद में छठवां नंबर क्वेश्चन है कि किसने कहा कि आत्मवाद, किसने कहा कि आत्मवाद एक का सिद्धांत प्रतिपादित किया है, यानी किसने धर्म को आत्मवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। चार ऑप्शन है दोस्तों, ए आपका Tylor, B Marx, C Comte या डी गांधी जी। तो इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? सारे क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में बताते रहिएगा, क्योंकि क्वेश्चन को हम देखेंगे कि कितने स्टूडेंट ने सही क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हैं दोस्तों। तो छः में से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा छठवां नंबर का? जी हाँ दोस्तों, इनमें से फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा टाइलर, इनमें से सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद में सातवां नंबर क्वेश्चन है, मुस्लिम विवाह के कितने प्रकार होते हैं, यानी दोस्तों जो मुस्लिम विवाह है ये कितने प्रकार के होते हैं? मुस्लिम विवाह एक प्रकार के, दो प्रकार के, तीन प्रकार के या चार प्रकार के। चार ऑप्शन है दोस्तों। मुस्लिम विवाह कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? कमेंट में आंसर आप बताते रहिएगा। जी हाँ दोस्तों, इनमें से चार प्रकार का हो जाएगा। मुस्लिम विवाह जो होता है निम्नता चार प्रकार के होते हैं। समझ में आ गया दोस्तों। उसके बाद में आठवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस वर्ष दहेज अधिनियम पारित हुआ, यानी किस वर्ष दहेज अधिनियम को पारित किया गया, पारित हुआ, ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन इसमें भी है। बोर्ड एग्जाम में मुख्यतः दोस्तों आपको चार ही ऑप्शन दिए जाते हैं, तो चार ऑप्शन में से आपको राइट आंसर का चयन करना होता है दोस्तों। तो चार ऑप्शन में से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? आठवें नंबर क्वेश्चन का आपको राइट आंसर बताना है कि किस वर्ष दहेज अधिनियम पारित हुआ, यानी दहेज अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ दोस्तों। तो वो आपका हो जाएगा दोस्तों कितने में, उन्नीस सौ इकसठ में। आपका उन्नीस सौ इकसठ दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ इकसठ में भी आपका राइट आंसर हो जाएगा, दहेज अधिनियम पारित हुआ।
उसके बाद में जो दोस्तों नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है कि जिस विवाह में उच्च जात की स्त्री निम्न जात की पुरुष, दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, तो काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था सर कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। ये अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन में भी दोस्तों आ जाता है, यानी very short answer type question में, और इसका आपका दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन भी आ जाता है जो कि आपके दस नंबर का बोर्ड एग्जाम में कहलाता है। तो जिस विवाह के एक उच्च जात की स्त्री निम्न जात की पुरुष से विवाह करती तो उसे क्या कहते हैं, यानी जिस विवाह यानी जो भी उच्च जात की स्त्री यानी उच्च जात की यानी बड़ी अमीर जात की पुत्री यानी स्त्री निम्न जात के पुरुष यानी निम्न पुरुष से विवाह करती है तो उसे क्या कहा जाता है? ए बहि विवाह, बी प्रतिलोम विवाह, सी अनुलोम विवाह या डी अंतर विवाह। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार आ चुका है। तो इनमें से बी आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिलोम विवाह। और यदि दोस्तों ये होता है इसका उल्टा कि उच्च जात का पुरुष, उच्च जात का पुरुष निम्न जात की लड़की से शादी करता तो वो क्या कहलाता? अनुलोम विवाह दोस्तों। तो दोनों में डिफरेंस हमने बता दिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये दोस्तों। उसके बाद में दस नंबर क्वेश्चन है आपका, बहुपतिप्रथा, बहुपति प्रथा का अर्थ है। चार ऑप्शन इसमें भी आपको, चारों में से आपका सही का आंसर कमेंट में बताते रहिए दोस्तों। तो इनमें से डी, इनमें से आपका दसवें नंबर क्वेश्चन का ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक पति होना। बहुप्रति, बहुपति प्रथा कहलाता है एक से अधिक यानी एक स्त्री के कई पति होना, उनको कहलाता है दोस्तों एक से अधिक पति होना बहुपति प्रथा दोस्तों। उसके बाद में ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, वर्ग विहीन समाज की स्थापना की कल्पना किसने की? वर्ग विहीन समाज की स्थापना की कल्पना किसने की, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, ए आपका Karl Marx, B Auguste Comte, C Max Weber, D Westermarck दोस्तों। तो चारों में से आपको राइट आंसर का बताना है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्ल मार्क्स। इसी पर दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बोर्ड एग्जाम से सभी दोस्तों तैयारी कराई जाएगी, चाहे आप जो भी सब्जेक्ट में हो, आर्ट के स्टूडेंट हैं तो आपको सभी पूर्ण रूप से तैयारी कराई रही है। और हमारे चैनल पर आपको 95 बोर्ड एग्जाम में दोस्तों 95 मार्क आपको बोर्ड एग्जाम में दिलाकर हम रहेंगे दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल से रेगुलर जुड़े रहते हैं और रेगुलर वीडियो देखते रहते हैं। तो ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जी हाँ दोस्तों, आपका राइट आंसर हो जाएगा कार्ल मार्क्स। उसके बाद में बारह नंबर क्वेश्चन है, समाज शास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? यानी जो समाज शास्त्र के जनक हैं, चार ऑप्शन है दोस्तों, Auguste Comte, Durkheim, Karl Marx, Spencer. तो इनमें से आपका फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा अगस्त कॉम्ट दोस्तों, इनमें से आपका फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा, जिसे जनक कहा जाता है किसको? अगस्त कॉम्ट को समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। उसके बाद में तेरह नंबर क्वेश्चन है, हिंदू विवाह का निम्न, हिंदू विवाह का निम्न में से कौन सा प्रकार अमान्य है? कौन सा प्रकार अमान्य है ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन इसमें भी हैं दोस्तों, ए है आपका ब्रह्म विवाह, बी देव विवाह, सी प्रजापति विवाह या डी असुर विवाह। तो इन चार ऑप्शन में से आपको राइट आंसर का पिकअप करना है दोस्तों। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा दोस्तों, बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो तेरह नंबर क्वेश्चन का डी आंसर आपका हो जाएगा असुर विवाह। हिंदू विवाह का निम्न में से कौन सा अमान्य विवाह है? असुर विवाह।
ये समझ में आ गया, असुर विवाह कहीं पर भी नहीं होता हिंदू विवाह में दोस्तों। चौदह नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन जनजाति नहीं है? जनजाति नहीं है दोस्तों आपको बताना है। तो चार ऑप्शन इसमें भी हैं, आपको चारों में से आपको राइट आंसर को कमेंट में सभी क्वेश्चन को दोस्तों आप अटेम्प्ट कीजिए, क्योंकि मुझे पता चले कि कितने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया आपने। बोर्ड एग्जाम की आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है, आप ठीक चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए। Sociology का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, तो इसी बात पर आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इनमें से चौदह नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, चौपाल दोस्तों राइट हो जाएगा, जनजाति नहीं है, चौपाल एक जनजाति नहीं है। उसके बाद में पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का जन्म किस वर्ष हुआ दोस्तों? समाजशास्त्र का जन्म किस वर्ष हुआ दोस्तों ये आपको बताना है। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ए दोस्तों, अट्ठारह सौ अड़तीस में समाजशास्त्र का जन्म किस वर्ष हुआ हुआ था? अट्ठारह सौ अड़तीस में आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया? सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी बोर्ड एग्जाम में काफ़ी हेल्प हो सके बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो सोलह नंबर क्वेश्चन है, पुनर्जन्म की अवधारणा किस धर्म से संबंधित है? जो पुनर्जन्म है दोस्तों, ये आपका चैप्टर वन से ही क्वेश्चन लिया गया है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैप्टर वन से। सभी क्वेश्चन चैप्टर वन से नहीं है, सिर्फ एक ही क्वेश्चन दोस्तों इसमें हमें लगा कि ये पुनर्जन्म की अवधारणा दोस्तों फर्स्ट चैप्टर से ही लिया गया है। तो इनमें चार ऑप्शन है, ए आपका धर्म हिंदू, बी आपका इस्लाम, सी ईसाई या डी इनमें से सभी, यानी तीनों इस्लाम हिंदू ईसाई। तो पुनर्जन्म की अवधारणा किससे दोस्तों? सोलह नंबर क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, हिंदू धर्म से है पुनर्जन्म की अवधारणा। समझ में आ गया। उसके बाद में सत्रह नंबर क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार एक की जनगणना, दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार भारत की न्यूनतम लिंगानुपात और राज्य कौन सा है? यानी भारत का जो न्यूनतम विश्व में दोस्तों पूछा जाता तो वो आपका लाताविया हो जाता, लेकिन जो न्यूनतम है दोस्तों वो आपका कौन सा हो जाएगा लिंगानुपात? इनमें से आपको बताना है राइट आंसर। तो ए है आपका हरियाणा, बी मध्य प्रदेश, सी केरल या डी बिहार। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जी हाँ दोस्तों, आपका हरियाणा राइट आंसर हो जाएगा। जो लिंग अनुपात यानी निम्न न्यूनतम लिंगानुपात हरियाणा में ही था दोस्तों दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार। उसके बाद में अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों, समाजशास्त्र की उत्पत्ति किन भाषाओं से हुई? यानी जो समाजशास्त्र की उत्पत्ति है दोस्तों ये किन भाषाओं से हुई है आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन दोस्तों हम ताबड़तोड़ करा रहे हैं, बस आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए और रेगुलर वीडियो देखिए, और आपको जो भी वीडियो चाहिए, जो भी आप एक प्यारा सा कमेंट कीजिए, हम आपको उसको डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम में हेल्पफुल है और आपको अच्छी मार्क दिलाने में समर्थन हो दोस्तों। तो इनमें से चार ऑप्शन है दोस्तों, Latin A French, Latin A Greek, Latin A अंग्रेजी, ग्रीक ए अंग्रेजी। तो चार ऑप्शन इनमें से बताना है दोस्तों। अठारह नंबर क्वेश्चन का आंसर कमेंट में दीजिए।
तो 18 नंबर का बी आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों, लेटिन एवं ग्रीक समाजशास्त्र की उत्पत्ति किन भाषाओं से हुई? लेटिन और ग्रीक भाषा से हुई। उसके बाद में 19 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, उपनिवेशवाद किस सोच का प्रतिफल है? यानी जो उपनिवेशवाद है दोस्तों ये किस सोच का प्रतिफल है, ये आपको बताना है। ए है आपका साम्राज्यवाद, बी समाजवाद, सी मानवतावाद या डी अंतर्राष्ट्रीयता। तो उन चार ऑप्शन है दोस्तों। 19 नंबर क्वेश्चन का आंसर आप सब जो 20 हमने सिर्फ दोस्तों इस वीडियो में 20 ही क्वेश्चन को कवर किए हैं, तो 20 क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है और 20 क्वेश्चन का हमें राइट आंसर कमेंट में चाहिए दोस्तों। आप हमें बताइए कि सर इतने क्वेश्चन हमारे सही जा रहे हैं, तो आप बताते रहिए क्वेश्चन को। तो 19 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? ए हो जाएगा आपका साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद किस सोच का प्रतिफल है? साम्राज्यवाद का। उसके बाद में 20 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, 20 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सोसाइटी नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? यानी सोसाइटी नामक पुस्तक के रचयिता कौन है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है आपके पास, मेकाइवर एवं पेज, बी है बी वी जिसवर्ड, एच एम जॉनसन या डी इनमें से कोई नहीं। तो 20 नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सभी क्वेश्चन को दोस्तों आप कमेंट में बताते रहिए और वीडियो को हमारे लाइक कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा 20 नंबर का मेकाइवर एवं पेज सोसाइटी नामक पुस्तक के रचयिता है दोस्तों। बोर्ड एग्जाम में आपका Sociology जो आपके Class 12 जो आर्ट के स्टूडेंट है, Sociology में पुस्तक के नाम काफ़ी पूछे जाते हैं, यानी बुक के नाम कि इन बुक को किसने लिखा है, तो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमने इसका भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल पर जाइए और सर्च कीजिए, या नहीं, नहीं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर चेकआउट कीजिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपके बुक से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं दोस्तों। एक दो क्वेश्चन तो आपका ऑब्जेक्टिव पूछ ही पूछ लिया जाता है बुक से रिलेटेड। तो ये सभी 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि बोर्ड एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल थे। तो I hope ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी हेल्प हो सके ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए, बोर्ड एग्जाम की तैयारी करते रहिए।